नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Realme 12 Pro 5G। दोस्तों, अगर आप Realme 12 Pro 5G या 12 Pro Plus 5G use करते हो तो आपको अपने फोन में तुरंत चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आप भी अपने फोन में इस फीचर को यूज करना चाहते हो तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, फिर यहाँ पे मोर पे टैप कीजिए, फिर यहाँ पे होगा डबल टैप टू लॉक, आपको इसे ऑन करना है। इसके अलावा नीचे आइए और यहाँ पे है डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, आपको इसे भी ऑन करना है। इसके बाद आप अपने फोन में डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन के फीचर को यूज कर पाओगे। आप अपने फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो आपको अगर इन डिलीट किए गए मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा व्हाट्सएप का आइकन नीचे लास्ट 24 our में। इसके सामने होगा ये एरो का बटन, आपको इस पे टैप करना है और यहाँ पे शो करेंगे आपको वो सभी मैसेज जो डिलीट किए गए थे। आप इन्हें टाइम के साथ यहाँ पे एडिट कर पाओगे। आप इस फोन में यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि अगर आप अपने फोन में यूट्यूब को क्लोज करोगे, अपने फोन को लॉक करोगे, डिस्प्ले ऑफ करोगे, फिर भी आपके फोन में बैकग्राउंड में यूट्यूब प्ले होता रहेगा। इतना ही नहीं, आप अपने यूट्यूब ऐप को पीआईपी मोड में भी प्ले कर पाओगे, मतलब कि फ्लोटिंग विंडो में। तो इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपको ओपन करना है इस ऐप को जिसका नाम है इंटरनेट। तो इसे ओपन कीजिए, मेनू पे टैप कीजिए, सेटिंग्स पे टैप कीजिए और फिर यहाँ पे होगा फ्लोटिंग टूल बार, आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है। इसके बाद बैक जाइए और यहाँ पे होगा गूगल का ऑप्शन, टैप कीजिए डॉट्स पे, यह है यूट्यूब, इसे ओपन कीजिए। फिर आपको अब यूट्यूब को यहीं से ओपन करना है। तो मान लीजिए मुझे इस वीडियो को प्ले करना है तो मैं इसे प्ले करूंगा और यहाँ पे टैप कीजिए, यहाँ पे शो होगा हेडफोन का आइकन, आपको इस पर टैप करना है। फिर इसे क्लोज कीजिए। तो आप देखोगे मैंने यूट्यूब को क्लोज कर दिया है, लेकिन फिर भी ये बैकग्राउंड में प्ले हो रहा है। इतना ही नहीं, अगर मैं अपने फोन को लॉक करूंगा, डिस्प्ले ऑफ करूंगा, फिर भी ये प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। इसके अलावा अगर आप इसे ओपन करोगे, वीडियो पे टैप करोगे, डॉट्स के आइकन पे टैप करोगे तो यहाँ पे है फ्लोटिंग विंडो का आइकन, आपको इस पर टैप करना है। इसे क्लोज कीजिए तो आप इसे पीआईपी मोड में भी प्ले कर पाओगे। इस तरीके से आप देख सकते हो, इसकी साइज भी आप चेंज कर पाओगे, इसे ट्रैक कर पाओगे अपने हिसाब से।
इस फोन में आपको मिलता है स्मार्ट कटआउट का शानदार फीचर, मतलब कि अगर आप अपने फोटो में किसी भी ऑब्जेक्ट पे लॉन्ग टैप करोगे तो आप उसे सेव कर सकते हो एज अ परफेक्ट कटआउट। तो आपको किसी भी फोटो को ओपन करना है और उसमें जो ऑब्जेक्ट है आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है। इस तरीके से आपको यहाँ पे मिलेगा एक शानदार सा एनिमेशन और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट होगा इस तरीके से कटआउट फॉर्म में क्रिएट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शंस, कॉपी, सेव और शेयर। अगर आप इसे करोगे सेव तो ये हो जाएगा सेव कटआउट फॉर्म में। जैसे आप बैक जाओगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा ये इसका परफेक्ट कटआउट, आप देख सकते हो। इतना ही नहीं, आप जो वीडियो है उसमें से भी ऑब्जेक्ट को कर सकते हो कटआउट। तो मान लीजिए मुझे इस वीडियो में से इस ऑब्जेक्ट को कटआउट करना है तो इसे सबसे पहले आपको पोस्ट करना है, फिर आपको फ्रेम सेट करना है, कौन से फ्रेम में आपको कटआउट क्रिएट करना है, फिर आपको इस पर लॉन्ग टैप करना है। तो यहाँ पे होगा एनिमेशन और आप इसे इस तरीके से कर पाओगे कटआउट फॉर्म में सेव। तो यहाँ पे जो कटआउट है आपका शो करेगा, आप देख सकते हो इसे हो चुका है। ये सभी कटआउट पीएनजी फॉर्मेट में सेव होते हैं और काफी अच्छे से बैकग्राउंड को रिमूव किया जाता है। इस फोन में आपको मिलता है स्मार्ट साइडबार का शानदार फीचर फाइल डॉक के साथ। तो मैंने इसे पहले ही इनेबल कर दिया है। तो अगर आप गौर करोगे यहाँ पे आपको शो करेगी एक लाइन, ये है साइड बार, आपको इस पे करना है स्वाइप और यहाँ पे आपको शो करेगा इस तरीके से इस साइड बार। तो यहाँ पे आप अलग अलग टूल्स और ऐप्स को ऐड कर सकते हो एडिट पे टैप करके। ऐड करना हो तो यहाँ से आप ऐड कीजिए और आप उसे यूज कर सकते हो टैप करके। लेकिन यहाँ पे पहले है फाइल डॉक। तो फाइल डॉक में आप अपने किसी भी फोटो, वीडियो, टेक्स्ट या फिर किसी भी फाइल को सेव कर सकते हो ताकि आप उसे बाद में शेयर कर सको। तो मान लीजिए आपने स्क्रीनशॉट को कैप्चर किया, अब आपको इसे सेव करना है फाइल डॉक में, तो आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है, ड्रैग करना है फाइल डॉक में और यहाँ पे करना है रिलीज। फिर आपको करना है गेट स्टार्टेड, ये पहली बार करना है, अलाउ कीजिए और यहाँ पे कैंसिल कीजिए। तो आप जो भी फाइल डॉक में सेव करोगे इस तरीके से आपको यहाँ पे शो करेंगे, आप देख सकते हो। इसके अलावा अगर आपको किसी एक या मल्टीपल फोटो को सेव करना है फाइल डॉक में तो आप ऐसा भी कर सकते हो। आपको उन फोटो को करना है सिलेक्ट, तो मैं लॉन्ग टैप करके इन्हें करूंगा सिलेक्ट। फोटो वीडियो भी मैंने सिलेक्ट कर दिया है। फिर आपको लॉन्ग टैप करना है, ड्रैग करना है फाइल डॉक में। इसके अलावा मान लीजिए आपको किसी टेक्स्ट को कॉपी करके सेव करना है फाइल डॉक में, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। मान लीजिए मुझे इसे करना है कॉपी, तो मैं इस पर करूंगा सिलेक्शन और आपको लॉन्ग टैप करके ड्रैग करना है फाइल डॉक में। और अगर आप इनमें से किसी भी कंटेंट पे टैप करोगे तो ओपन होता है फ्लोटिंग विंडो में। इस तरीके से आप देख सकते हो। आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो और इसे इस तरीके से ड्रैग भी कर सकते हो अलग अलग प्लेस पे। तो जो भी फाइल्स आपने फाइल डॉक में सेव की है, अगर आपको उन्हें पेस्ट करना हुआ किसी भी ऐप में, जैसे कि मुझे मान लीजिए ओपन करना है नोट्स को और यहाँ पे मुझे अटैच करनी है फोटोज को, तो मैं उन फोटोज पे लॉन्ग टैप करूंगा और यहाँ पे इन्हें ड्रैग करूंगा। इस तरीके से फोटो यहाँ पे अटैच हो जाएगी नोट्स में। और जो भी टेक्स्ट आपने सेव किया है, अगर आपको उसे पेस्ट करना हुआ किसी भी ऐप में, तो आपको उसे ओपन करना है सबसे पहले, फिर कॉपी पे टैप कीजिए और इसे क्लोज कीजिए। मान लीजिए व्हाट्सएप में इसे करना है पेस्ट, तो मैं करूंगा व्हाट्सएप में इसे पेस्ट। इस तरीके से आप देख सकते हो।
अगर आपने अपने फ़ोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फ़ोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फ़ोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फ़ोन में Direct Face Unlock को भी इनेबल कर सकते हो, आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, डिवाइस अनलॉक में, फेस एंड फिंगरप्रिंट अनलॉक पे टैप कीजिए, फेस पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा ये option enter home screen after unlocking, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करोगे तो आपको अब स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, आपका फोन हो जाएगा डायरेक्ट अनलॉक। आप देख सकते हो बिना स्वाइप अप किए इस तरीके से। मान लो आपने अपने फोन को लॉक किया है और ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना ही नहीं, किसी भी टॉगल को काफी इजीली ऑन ऑफ भी कर सकता है, आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब इसे कोई भी एक्सेस ना कर सके तो आप इसे लॉक स्क्रीन पे ब्लॉक कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, लॉक स्क्रीन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा ये option swipe down on lock screen, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे और ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो जब आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तभी आप उसे एक्सेस कर पाओगे इस तरीके से। इस फोन में पावर मेनू को एक्सेस करने का तरीका थोड़ा अलग है। आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप दोनों को एक साथ प्रेस करना होता है, आपको मिलता है ये पावर मेनू, जहां से आप अपने फोन को रिस्टार्ट या फिर स्विच ऑफ कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके भी इसे इनेबल कर सकते हो, आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, पावर बटन में, press and hold power button, आपको इस पर टैप करना है और सेट करना है पावर मेनू पे। इसके बाद आप केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके जो पावर मेनू है उसे एक्सेस कर सकते हो। अब आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। क्या आपको पता है अगर आप अपने फोन को लॉक करोगे फिर भी अगर कोई चाहेगा तो आपके फोन को काफी इजीली स्विच ऑफ कर सकता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने अपने फोन को लॉक किया है, तो अगर कोई भी आकर मेरे फोन को स्विच ऑफ करना चाहेगा तो काफी इजीली कर पाएगा स्विच ऑफ, और वो भी बिना किसी पासवर्ड के। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब बिना पासवर्ड के उसे कोई भी स्विच ऑफ ना कर सके तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। आपके पासवर्ड और बायोमेट्रिक के बिना आपके फोन को कोई भी स्विच ऑफ नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, और यहाँ पे होगा ये option require password to power off, आपको इसे ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है, अपने पासवर्ड को कंफर्म करना है। इसके बाद अगर आप अपने फोन को लॉक करके रखोगे और आपके फोन को अगर कोई स्विच ऑफ करना चाहेगा तो स्विच ऑफ नहीं कर पाएगा, उसे एंटर करना होगा आपके पासवर्ड को या फिर स्कैन करना होगा आपके फिंगरप्रिंट को, तभी आपके फोन को वो स्विच ऑफ कर पाएगा। जब भी आप किसी भी ऐप या वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को एंटर करते हो तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के लेटर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से। तो बगल में अगर कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से पासवर्ड शो ना करे तो आप इसे हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, प्राइवेसी में, और यहाँ पे होगा ये ऑप्शन शो पासवर्ड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप पासवर्ड को एंटर करोगे तो आपको पासवर्ड के लेटर शो नहीं करेंगे। अब यहाँ पे आपको शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स। आपने गौर किया होगा, अगर आप किसी भी ऐप को डाउनलोड करोगे प्ले स्टोर में से तो आपको मिलती है एक स्कैनिंग की नोटिफिकेशन। जैसे कि अगर आप इसे करोगे इंस्टॉल तो इंस्टॉल होने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा स्कैनिंग का ये पेज, आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप चाहते हो इस तरीके से आपको स्कैनिंग का पेज शो ना करे इंस्टॉल होने के बाद, तो आप इसे डिसेबल कर सकते हो। आपको ऊपर में मिलेगा यहाँ पे डॉट्स का आइकन, उस पर टैप कीजिए, सेटिंग्स पे टैप कीजिए और ये जो ऑप्शन है आपको इसे ऑफ करना है। तो इसके बाद अगर आप किसी भी ऐप को करोगे इंस्टॉल, अब आपको यहाँ पे स्कैनिंग का पॉपअप या पेज शो नहीं करेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ये ऐप जो होगा इंस्टॉल होगा, लेकिन अब यहाँ पे आपको कोई भी स्कैनिंग पेज शो नहीं करेगा। अगर आप गौर करोगे तो होम पेज पे और ऐप ड्रॉर में आपको मिलते हैं कुछ अनवांटेड ऐप्स जो किसी काम के नहीं है, जैसे कि हॉट ऐप्स और हॉट गेम्स। तो अगर आप इन ऐप्स को यहाँ से रिमूव करना चाहते हो तो आप इसे रिमूव कर सकते हो। आपको किसी भी एक आइकन पे लॉन्ग टैप करना है, सेटिंग्स पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा hot apps and hot games का टॉगल, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप जाओगे होम पेज पे तो यहाँ आप देखोगे यहाँ पे होम पेज पे और ऐप ड्रॉर में हॉट ऐप्स और हॉट गेम्स के आइकन आपको शो नहीं करेंगे। अब हमने उन्हें रिमूव कर दिया है। आपके फोन में कितनी रैम अवेलेबल है और कितनी रैम यूज हो रही है अगर आपको जानना हुआ तो मैंने इनेबल किया है एक शॉर्टकट को। तो जैसे आप ओपन करोगे रिसेंट ऐप्स को, आपको यहाँ पे क्लोज ऑल के नीचे मिलेगी रैम इन्फॉर्मेशन। तो ये है अवेलेबल रैम और ये है टोटल रैम। तो आप इस तरीके से चेक कर पाओगे रैम को। तो अगर आपको भी यहाँ पे इस तरीके से रैम इन्फॉर्मेशन शो करनी है तो आपको क्लोज ऑल पे लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पे होगा सबसे पहला ऑप्शन Display Ram Information, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद जब भी आप रिसेंट ऐप्स को ओपन करोगे आपको यहाँ पे नीचे मिलेगी रैम इन्फॉर्मेशन। अगर आप होम पेज पे करोगे स्लाइड डाउन तो आपको मिलेगा ये ग्लोबल सर्च का ऑप्शन। हालांकि मैं चाहता हूँ जब भी मैं अपने फोन के होम पेज पे Swipe Down करूँ तो मुझे ये कंट्रोल सेंटर शो करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, मोर पे टैप करना है और यहाँ पे होगा Swipe Down, आपको इस पे टैप करना है और आपको सेट करना है नोटिफिकेशन ड्रॉअर पे। इसके बाद अगर आप होम पेज पे करोगे Swipe Down तो आपको मिलेगा ये कंट्रोल सेंटर। अब आपको यहाँ पे ग्लोबल सर्च शो नहीं करेगा। मान लीजिए आपका फोन लॉक है, डिस्प्ले ऑफ है और ऐसे में अगर आपको जल्दी से अपने फोन में कैमरा टॉर्च को लॉन्च करना हुआ तो कैसे करोगे, तो उसके लिए आपको इनेबल करने हैं दो शॉर्टकट्स। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, जेस्चर एंड मोशंस में, स्क्रीन ऑफ जेस्चर को ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। फिर यहाँ पे है draw N O, draw A V, आपको दोनों को ऑन करना है और करना है गोट इट. इसके बाद मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको जल्दी से कैमरा को लॉन्च करना हुआ तो कैसे करोगे, तो आपको ड्रॉ करना है यहाँ पे ओ, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा, आप देख सकते हो।
अगर आपको टॉर्च को लॉन्च करना है तो ड्रॉ कीजिए we, torch on हो जाएगा। अगर आपको इसे ऑफ करना है तो फिर से ड्रॉ कीजिए we, torch of हो जाएगा। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि आप उन्हें स्प्लिट विंडो में ओपन नहीं कर सकते। अगर बात करेंगे स्नैपचैट, इंस्टाग्राम, सेटिंग्स या किसी भी पेमेंट ऐप की, तो यहाँ पे आपको मल्टी विंडो के लिए कोई भी ऑप्शन शो नहीं करेगा। तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप्स मल्टी विंडो सपोर्ट करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट डिवाइस में, वर्जन में, और यहाँ पे होगा वर्जन नंबर। आपको इस पर लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, one two three four five six seven. फिर बैक जाइए और यहाँ पे आपको ओपन करना है एडिशनल सेटिंग्स को, और इसमें होगा नया ऑप्शन डेवलपर ऑप्शंस का, आपको इसे ओपन करना है। फिर नीचे आइए और यहाँ पे आपको ऑन करने हैं तीन ऑप्शंस को। तो सबसे पहले इनेबल कीजिए force activities to be resizable, enable non resizable in multi window, और एंड में इनेबल फ्री फॉर्म विंडोज, इसे ऑन कीजिए। फिर आपको करना है रिबूट नाउ, आपका फोन होगा रिस्टार्ट। तो फोन रिस्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप फिर से उन ऐप्स को ओपन करोगे तो यहाँ पे अब आपको शो करेगा एक नया ऑप्शन जो है स्प्लिट विंडो का। तो अब आप इन ऐप्स को ओपन कर सकते हो स्प्लिट विंडो में, मतलब कि दो ऐप्स को आप एक साथ यूज कर पाओगे। तो आपको करना है इस तरीके से इन्हें यूज। आप नीचे किसी भी ऐप को फिर ओपन कर सकते हो। मैं ओपन करूंगा यहाँ पे सेटिंग्स को। पहले आप इन ऐप्स को इस तरीके से ओपन नहीं कर पाते थे, लेकिन अब आप इन्हें इस तरीके से ओपन कर पाओगे। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो डार्क मोड सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि अगर आप अपने फोन में डार्क मोड को ऑन करोगे फिर भी जो ऐप्स होंगे डार्क मोड में शो नहीं करेंगे। जैसे कि फ्लिपकार्ट अभी भी यहाँ पे डार्क मोड में शो नहीं कर रहा है। सेम तरीके से अमेजन भी आपको अब शो करेगा लाइट मोड में ही। तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको ओपन करना है सेम डेवलपर ऑप्शंस के पेज को, सेम पेज को ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको नीचे आना है। यहाँ पे मिलेगा आपको एक ऑप्शन जो है ओवर राइड फोर्स डार्क, ये रहा ओवर राइड फोर्स डार्क, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद जो भी ऐप्स आपने ओपन किए थे जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन, उसे कीजिए रिस्टार्ट। फिर से अगर आप उन्हें ओपन करोगे तो अभी ओपन होंगे डार्क मोड में, आप देख सकते हो। सेम तरीके से अमेजोन भी अब आपको शो करेगा डार्क मोड में। इस फोन में कीबोर्ड में आपने एक चीज को गौर किया होगा। मान लीजिए आप टाइपिंग कर रहे हो और ऐसे में अगर आपको बैक जाना हुआ तो अगर आप स्वाइप करोगे यहाँ पे बैक जाने के लिए तो ये काम नहीं करेगा। अगर आपको बैक जाना होगा तो आपको ऊपर में करना पड़ेगा स्वाइप बैक जाने के लिए। तो अगर आप चाहते हो कीबोर्ड में भी बैक जेस्चर काम करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको जाना होगा सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, कीबोर्ड में, और यहाँ पे होगा मिसटच प्रिवेंशन, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आपको कीबोर्ड में बैक जाना हुआ तो आपको स्वाइप करना है कीबोर्ड पे। अब ये बैक काम करेगा। अब आपको ऊपर में स्वाइप नहीं करना है बैक जाने के लिए। अब कीबोर्ड में भी बैक जेस्चर काम करेगा। इस फोन में आपको मिलता है एज क्लॉक और एज लाइटिंग का फीचर। तो इसे ऑन करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, वॉलपेपर इन स्टाइल में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे टैप कीजिए, इस टॉगल को ऑन कीजिए। मोर पे टैप करके आपको सेट करना है डिस्प्ले मोड को ऑल डे पे, मतलब कि हमेशा के लिए एज क्लॉक आपको शो करेगी आपके फोन में। बैक जाइए और यहाँ पे नीचे आइए, यहाँ पे है एज क्लॉक, ये रहा एज क्लॉक, टैप कीजिए। यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन अलग अलग स्टाइल, तो आपको जो स्टाइल चूज करनी है उस पर करना है सिलेक्शन और फिर करना है अप्लाई। तो जब भी आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ होगा तब आपको मिलेगा इस तरीके से एज क्लॉक, आप देख सकते हो यहाँ पे, और ये हमेशा के लिए शो करेगा आपके फोन में। एज लाइटिंग को ऑन करने के लिए बैक जाइए और यहाँ पे होगा नीचे एज लाइटिंग, इसे ओपन कीजिए। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं तीन अलग अलग कलर्स, तो ये है ब्लू, रेड और ये है येलो। तो अगर आपके फोन में कोई भी नई नोटिफिकेशन आएगी तो आपको मिलेगा इस तरीके से एज लाइटिंग इफेक्ट। जैसे कि आपको पता होगा आजकल सभी डेटा प्लान में मिलती है डेली डेटा लिमिट। तो अगर आपको भी अपने डेली यूसेज को ट्रैक करना हुआ तो आप उसे ट्रैक कर पाओगे। आपको सेटिंग्स पे लॉन्ग टैप करना है, सर्च पे टैप करना है और यहाँ पे सर्च करना है डेटा यूसेज लिमिट। फिर यहाँ पे मिलेगा आपको डेटा यूसेज लिमिट, इस पे टैप कीजिए। डेटा लिमिट पे टैप कीजिए, डेली लिमिट पे टैप कीजिए, इसे ऑन कीजिए। मान लीजिए आपकी डेली लिमिट है टू जी बी, तो यहाँ पे सेट कीजिए टू और यहाँ पे सेट कीजिए जी बी, डन कीजिए। इसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में और यहाँ पे है डिस्प्ले डेटा यूसेज, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर आप कंट्रोल सेंटर को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा डेली डेटा यूसेज, आज आपने कितना डेटा यूज किया है, कितना बचा हुआ है, आप यहाँ पे चेक कर पाओगे इस तरीके से। और इसके अलावा अगर आपको जानना हुआ कि आपके फोन में इंटरनेट कौन से स्पीड पे रन कर रहा है तो आप उसे भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको बैक जाना है, स्टेटस बार को ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, आपको इसे ऑन करना है। अब आपको यहाँ पे शो करेगी इंटरनेट स्पीड। दोस्तों तो ये थी वो ट्वेंटी सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके Realme 12 Pro और 12 Pro Plus 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।